Hello Friends, स्वागत है आप सबका मेरे YouTube channel Vikas31tech में। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आपको पता है कि यूट्यूब से पैसे कमाने के लिए आपको एक AdSense अकाउंट बनाना होता है, क्योंकि AdSense अकाउंट के थ्रू ही अर्निंग जो है वो आपके बैंक अकाउंट के अंदर आती है। और AdSense अकाउंट बनाते टाइम, उसको वेरीफाई करते टाइम आप में से काफ़ी सारे लोग बहुत सारी गलतियां कर देते हैं, जिसकी वजह से आपका जो AdSense verification है वो फेल हो जाता है। और आज की इस वीडियो में मैं आपके उन्हीं गलतियों के बारे में बात करने वाला हूं, आपको बताने वाला हूं कि वो कौन-कौन सी गलतियां हैं जिसके कारण आपका AdSense Verification Failed होता है। और इन गलतियों को आप पहले ही जान लेंगे तो आपका AdSense verification कभी भी फेल नहीं होगा। वीडियो बहुत ही ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है, इसलिए वीडियो को पूरा शुरू से लेकर लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पे नहीं हैं, पहली बार मेरे चैनल के ऊपर आए हैं, तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को ऑन करके उसे ऑल पे सेट कर लें, जिससे आपको मेरी आने वाली हर एक नई वीडियो की अपडेट सबसे पहले मिले। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले मैं आपको ये बता देता हूँ कि AdSense verification में आपको सबसे पहले तो आईडी वेरिफिकेशन करना पड़ता है, जिसमें आपको आईडी लगानी पड़ती है अपनी, और दूसरा आपको एड्रेस वेरिफिकेशन करना पड़ता है, जो पिन आपके घर पे आती है उसके बाद आप उसे वेरीफाई करते हैं, तब वो एड्रेस वेरिफिकेशन होता है। जो आईडी वेरिफिकेशन होता है उसमें आप क्या-क्या गलतियाँ करते हैं सबसे पहले वो सुन लीजिए कि आईडी वेरिफिकेशन में सबसे पहले आप आधार कार्ड अपना उसमें डाल देते हैं, जिसकी वजह से आपका जो एड्रेस वेरिफिकेशन है वो फेल हो जाता है। आपको अपना आधार कार्ड उसमें बिल्कुल भी नहीं लगाना, उसमें आपको अपना पैन कार्ड आप लगा सकते हैं, आपके पास वोटर कार्ड है तो वो लगा सकते हैं, ड्राइविंग लाइसेंस लगा सकते हैं, पासपोर्ट बनवा रखा है पासपोर्ट लगा सकते हैं आप। इनमें से आप कोई भी डॉक्यूमेंट लगा सकते हैं, लेकिन आप अपना आधार कार्ड उसमें नहीं डाल सकते। इसी वजह से आपका जो एड्रेस वेरिफिकेशन है वो फेल हो जाता था, क्योंकि आप अपना आधार कार्ड लगा देते थे। इसके अलावा आप क्या गलती करते हैं, अब मान लीजिए आपको अपना पैन कार्ड उसके अंदर लगाना है, आईडी डालनी है अपनी पैन कार्ड की, तो पैन कार्ड की जब आप फ़ोटो क्लिक करते हैं तो उसके कॉर्नर आपसे कट जाते हैं और आप उसे ऐसे ही क्लिक करके अपलोड कर देते हैं। तो पैन कार्ड की जब आप फ़ोटो क्लिक करें तो उसके कॉर्नर, जो उसके कोने हैं, चारों कोने वो दिखने चाहिए, पूरे पूरी फ़ोटो वो दिखनी चाहिए, उसे बाद ही उसको आप अपलोड करें आईडी वेरिफिकेशन के लिए, ठीक है। तो आपका ऐसा करेंगे तो आपका जो एड्रेस वेरिफिकेशन है वो फेल नहीं होगा। इसके अलावा आप क्या गलती करते हैं, जब आप फ़ोटो ले रहे होते हैं तो उसमें आप ब्लर फ़ोटो ले लेते हैं, सारे वर्ड उसके अंदर, सारे चीज़ें जो हैं वो बिल्कुल साफ दिखाई देनी चाहिए, उसमें कुछ भी ब्लर नहीं होना चाहिए जब आप फ़ोटो क्लिक करें। इसके अलावा आप एक और गलती करते हैं कि आप जब फ़ोटो ले, ले रहे होते हैं तो वहाँ पे आप लाइट का ध्यान नहीं रखते। जब उस पर हो सकता है आप फ्लैश मार के फ़ोटो ले लेते हो, या आपके कमरे में जो लाइट है वो उस फ़ोटो पे इतनी ज़्यादा पड़ रही होती है, बहुत ज़्यादा रिफ्लेक्ट कर रही होती है कि उसमें वर्ड ना दिख रहे हो या आपकी फ़ोटो ना दिख रही हो या कुछ और वर्ड उसमें जो लिखे होते हैं वो ना दिख रहे हो। तो आपको ऐसी फ़ोटो नहीं लेनी है।
ऐसी फ़ोटो लेंगे तो आपका एड्रेस वेरिफिकेशन फेल ही होगा, क्योंकि उसमें कुछ दिखाई ही नहीं देगा, लाइट इतनी ज़्यादा होगी। तो आपको बिल्कुल सिंपल सी फ़ोटो लेनी है जिसमें सब कुछ साफ-साफ दिखाई दे और उसे आपको अपनी आईडी में लगाना है। इसके साथ साथ आप एक और गलती करते हैं कि जब आप अपनी, मान लीजिए आपकी आईडी में आपका नाम जो है और आपने एड एडसेंस बनाते टाइम जो नाम डाला है वो उसमें स्पेलिंग मिस्टेक होती है और आप ध्यान नहीं देते, तो वो भी आपको ध्यान रखना है कि एडसेंस में जो भी आपने नाम डाला है और आपकी आईडी में जो नाम है, जो आपके डॉक्यूमेंट्स में नाम है, वो सेम होना चाहिए। जब आप उस आईडी को लगा रहे हैं वही नाम उसमें होना चाहिए। ये गलती आपको बिल्कुल नहीं करनी है, ठीक है। इस गलती के कारण भी आपका जो एडसेंस वेरिफिकेशन है वो फेल हो जाता है। इसके साथ साथ आप एक और बड़ी गलती करते हैं कि आप मान लीजिए आपने कोई एडसेंस पहले कभी बनाया हो, उसे बना के आप भूल गए हों और आप अब जब दोबारा यूट्यूब चैनल के बाद जब वहाँ पे एडसेंस अप्लाई करने का ऑप्शन आता है, जब वहाँ पे आप एडसेंस बनाते हैं तो आप सोचते हैं कि मैं अपने नाम से ही एडसेंस बना दूं, और वहाँ पे जब आप अपने नाम से एडसेंस बनाने जाते हैं तो वो फेल लिखा आता है, क्योंकि वो बताता है आपको कि आपने ये एडसेंस ऑलरेडी आपके पास एक एडसेंस अकाउंट है लेकिन आपको वो पता नहीं होता, तो इस कारण भी आपका एड्रेस वेरिफिकेशन फेल होता है। जो एडसेंस वेरिफिकेशन है वो भी फेल होता है, क्योंकि एक आदमी अपनी लाइफ में सिर्फ एक ही एडसेंस बना सकता है, वो दूसरा क्रिएट नहीं कर सकता अपने ही नाम से, ठीक है। ऐसे केस में आपको क्या करना है कि आप अपनी फैमिली में से किसी का एडसेंस बना सकते हैं और उसे अपनी अपने जो यूट्यूब चैनल है उसके साथ लिंक कर सकते हैं और वहाँ से अर्निंग आप अपने बैंक अकाउंट में ले सकते हैं। तो मैंने आपको सारी गलतियाँ बता दी हैं और उनका सॉल्यूशन भी बता दिया है, जिससे अब आप अपने एडसेंस को वेरीफाई करने में आपको कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छे से समझ में आ गई होगी। अगर फिर भी वीडियो से रिलेटेड कोई क्वेश्चन है, कोई क्वेरी है, तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, पसंद आई हो, तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। Thank you.